Welcome to the Pocket Biller app. Pocket Biller app में आपका स्वागत है। आज हम जानकारी लेना चाहेंगे कि स्पेशली हम जो रिमोट है, हमारा जो हमने आईपी रिमोट डेवलप किया हुआ है, वो आईपी रिमोट यानी टैबलेट ऑर्डर जो वेटर है वो जो टैबलेट ऑर्डर प्लेस कर सकता है, उससे हमें कैसे ऑपरेट करना है, आईपी रिमोट को हमें कैसे ऑपरेट करना है, आईपी सेटअप कैसे करना है, और जो भी ऑर्डर प्लेस होगा वेटर की तरफ से वो मेन काउंटर यानी मेन जो हमारा सर्वर डिवाइस है उस पर रिसीव होगा। और जो है हम केओटी वगैरह जो है और बिल वगैरह जो है उसको हम प्रिंट कर सकते हैं। तो पूरी जानकारी के लिए आपको पूरा वीडियो देखना जरूरी है। तो मैं अभी आपको बताने जा रहा हूं कि ये जो पूरा हमारा सेटअप है तो ये पूरा एंड्रॉइड पे वर्क करेगा। आप इसमें एंड्रॉइड मोबाइल, एंड्रॉइड टैबलेट और ब्लू स्टैक जो होता है उसका इस्तेमाल कर सकते हैं रिमोट को पीसी में इंस्टॉल करने के लिए। और ये जो सेटअप है इससे क्या होगा कि जो आपकी जो टेबल की बहुत सी चीजें हैं वो कम हो जाएगी। जैसे इसमें कैलकुलेटर की कोई आपको नीड नहीं पड़ेगी, पीसी लैपटॉप हो या ना हो उसकी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जो राइटिंग पैड है उसकी भी कुछ जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि restaurant billing हम मैक्सिमम राइटिंग पैड और जो पेपर्स का यूज करते हैं वो पूरी चीजें कम हो जाएगी। जो स्पेशल है कुछ ऐसा स्पेशल सर्वर वगैरह इंस्टॉल करने की जरूरत नहीं है। और जो हम इंटरनेट कनेक्शन रिक्वायर्ड होता है तो इंटरनेट कनेक्शन की भी कोई जरूरत नहीं, क्योंकि ये पूरा जो हमारा सेटअप है लोकल होस्ट यानी पूरा मोबाइल टू मोबाइल हॉटस्पॉट या फिर वाईफाई पे वर्क करता है। और इसका एक एडवांटेज ऐसा है कि आप जो ट्रांजेक्शन करेंगे वो यहाँ से सीधा सैटेलाइट पे जाएगा, प्रोसीड होगा। उससे अच्छा है कि आप लोकली जो भी ट्रांजेक्शन करेंगे उसमें डिले बिल्कुल नहीं रहेगा और जो आपके ट्रांजेक्शन रहेंगे वो पूरे जो यानी remote remote mobile to server tablet वगैरह जो भी ट्रांजेक्शन रहेंगे वो क्लियर हो पाएंगे। और, और इस, इसका एक एडवांटेज है जो पूरा हमारा ये एंड्रॉइड सेटअप है वो कम्प्लीटली वायरलेस है। आपका जो भी प्रिंटर है वो ब्लूटूथ पे वर्क करेंगे। प्रिंटर आप इसमें पोर्टेबल प्रिंटर है वो भी आप पोर्टेबल प्रिंटर जो बैटरी वाले होते हैं उसका भी आप इस्तेमाल इसमें कर सकते हैं। अभी सबसे जो एक बात ऐसे होती है कि कोई सॉफ्टवेयर जो होते हैं वो डिफिकल्ट होते हैं चलाने के लिए, उसके बाद कुछ सॉफ्टवेयर ऐसे होते हैं कि वो बहुत से इजी सॉफ्टवेयर होते हैं चलाने के लिए, और उससे ज्यादा एक होते हैं कि वो और एक इजी होते हैं कि उसमें चलाना एकदम हैंडलिंग जो होता है वो एकदम आसान हो जाता है। तो ये जो हमारा है कि उसके बाद में अगर अब आप हम बात करते हैं तो वो है Pocket Biller की। तो ये it's easy यानी ये बहुत ईजी है चलाने के लिए। आप सब जो, जो भी एंड्रॉयड मोबाइल यूज कर सकता है वो इजीली इस सॉफ्टवेयर को चला सकता है। तो आप बस कंप्लीट वीडियो वॉच करिए और restaurant billing, होटल बिलिंग यानी आप ढाबा वगैरह हो, रेस्टोरेंट हो तो उसके पूरे बिल आप इसमें इजीली बना सकते हैं कम सेटअप में आपके एंड्रॉयड टर्मिनल पे। इसलिए आपको पूरा वीडियो देखना जरूरी है। तो इसकी जो अभी इंडेक्स है, इंडेक्स में हम देखना चाहेंगे कि वाईफाई रिमोट कैसे वर्किंग करता है, प्रिंटिंग केओटी एंड बिल्स, हम केओटी यानी किचन ऑर्डर टिकट और बिल्स को हम कैसे प्रिंट करते हैं, सेटअप जो होता है रिमोट का वो कैसे करना है, जो वेटर वेटर के पास जो अपना रिमोट रहता है वो कैसे सेटअप करना है, कैटेगरी वाइज मेनू का हम कैसे सेटअप कर सकते हैं, क्योंकि मेनू दो तरह के होते हैं कि पूरी एक लिस्ट होती है मेनू की और कैटेगरी वाइज भी मेनू होता है, वो भी हम देखेंगे। सर्वर सेटिंग देखेंगे कि सर्वर की हमको सेटअप थोड़ा बहुत जो है राइट्स जो है इसके रिमोट के जो राइट्स है वो हम कैसे प्रोवाइड कर सकते हैं, और रिकमांडेड ब्लूटूथ प्रिंटर उसकी मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वो भी आप देख लेंगे कि कौन से कौन से प्रिंटर रिकमांडेड है और अच्छे है, वो भी हम देखेंगे। तो अभी जो मैं कहना चाह रहा हूं कि ये जो वाईफाई रिमोट है पूरा, तो वाईफाई ये पूरा वाईफाई और हॉटस्पॉट पे वर्क करता है। तो एक तो आप राउटर भी इसमें यूज कर सकते हैं कि आपकी पूरी बिल्डिंग हो गई, आपका पूरा होटल हो गया, उसमें अगर वाईफाई है तो ऑफलाइन लोकल होस्ट में पूरा आप ये जो पूरा क्लाइंट सर्वर पूरा है ये सब उसमें चला सकते हैं। और वाईफाई अगर नहीं है तो आप सिंपली जो अपने सर्वर का जो ये भी होता है हॉटस्पॉट होता है, तो आप हॉटस्पॉट को यूज करके इसको बिल्कुल चला सकते हैं। आप इजीली हॉटस्पॉट चालू करके लोकली इसको पूरा सेटअप को आप चला सकते हैं। तो मॉडल में कहना चाहूंगा कि एक आप टैबलेट या फिर मोबाइल यूज कर सकते हैं सर्वर की जगह, और आप बहुत सारे अनलिमिटेड इसमें जो है क्लाइंट डिवाइस इसको कनेक्ट कर सकते हैं, जैसे वेटर हो गए, waiter one, waiter two, waiter three, waiter four, और बाकी जो है वो मेन सर्वर के साथ आप ब्लूटूथ या फिर यूएसबी प्रिंटर इसको कनेक्ट कर सकते हो। उसके बाद में अगर कहना चाहूँ तो ये जो सारे क्लाइंट है वो जो भी ऑर्डर प्लेस करेंगे वो मेन सर्वर पे आपको लोड होगा और वहां पे पूरा डिटेल्स आपको दिखाई देगा कि कौन से कौन से क्या क्या ऑर्डर प्लेस हो रहे हैं। इसी तरह से सिंपली ये रिमोट जो है वर्क करता है। आप एन नंबर यानी अनलिमिटेड रिमोट इसको कनेक्ट कर सकते हो, आईपी रिमोट कनेक्ट कर सकते हो, और ये जो पूरे रिमोट है ये आईपी पे वर्क करते हैं, जैसे one ninety two dot one sixty eight X Y Z dot X Y Z इस तरह के जो भी अपने आईपी होते हैं तो आईपी आप डाल के वहां पे रिमोट क्रिएट कर सकते हो। तो हमारी ये जो ऑर्डरिंग सिस्टम होती है, तो जैसे हम वेटर टेबल पे ऑर्डर प्लेस करता है तो वो रिसीव होता है मेन काउंटर पे, मेन काउंटर से जाता है, यानी मेन काउंटर से वो ऑर्डर ही पूरा प्लेस कर सकता है केओटी। तो मेन काउंटर पे सिग्नल पास होके वो किचन में केओटी जाएगा, वो जो खाना सर्व होगा उसके बाद में वो वेटर भी और मेन बिलिंग काउंटर पे भी हम बिल जो है वहां से ऑर्डर देके प्रिंट उसकी निकाल सकते हैं। तो अभी मैं आपको थोड़ा लाइव डेमोस्ट्रेट करूंगा कि ये किस तरह से पूरा सेटअप जो है अपना वर्क करेगा। तो मैं अभी जो है जो वेटर एप्लीकेशन है, आईपी एप्लीकेशन, वो पीसी में इंस्टॉल कर चुका हूं। तो <clears throat> ये देखिए यहाँ पे जो है मैंने आईपी डाला हुआ है। तो ये जो है ये मोबाइल का हमारा सर्वर ऐप है, तो सर्वर का हमने यहाँ पे आईपी डाला हुआ है one ninety two dot one sixty eight dot 43.196 ये हमने आईपी डाला है ये, और सर्वर का यही सेम पोर्ट नंबर है 8080। और बस अपना रिमोट जो है यहाँ से अभी ये रिमोट कंप्लीटली तैयार हो चुका है और सर्वर की डिटेल अप्लाई करके हम फिर ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं। अभी हम अगर यहाँ पे रिमोट बनाना चाहते हैं, अभी ये एक रिमोट है यहाँ पे, तो मैं अगर यहाँ से कुछ भी ऑर्डर प्लेस करूंगा, जैसे टेबल नंबर हो गया एट, अगर मैं एट पे अगर कोई कोई भी ऑर्डर रिमोट से प्लेस करूंगा, यानी मैं जाता हूँ एक ऑर्डर चिकन हंडी दो, चिकन हंडी दो, तो ये ऑर्डर मैं अगर प्लेस करता हूँ तो एट नंबर टेबल पे देखिए यहाँ पे प्लेस हो चुका है ऑर्डर, और ये यही रिफ्लेक्ट होगा सारे रिमोट पे। तो मैं अगर यहाँ पे जाऊंगा एट नंबर टेबल पे तो <clears throat> हमें ये ऑर्डर यहाँ से मिल जाएगा। मैं और भी इसमें बहुत सारा कुछ प्लेसिंग कर सकता हूँ। यहाँ पे कैटेगरी वाइज मेनू भी है, जैसे मुझे राइस के दो मॉडल चाहिए तो राइस मैं डालूंगा कर्ड राइस, कर्ड राइस टू, उसके बाद में मैं और उसमें स्नैक्स डालना चाहूंगा तो डेजर्ट हो गए, तो अगर स्वीट लस्सी मैं डालना चाहूंगा तो इसमें मैं एक स्वीट लस्सी एंटर कर रहा हूँ। और उसके बाद में मैं जो है केओटी को हिट कर रहा हूँ। तो जैसे ही मैं रिमोट एप्लीकेशन से केओटी को हिट करता हूँ तो यहाँ से केओटी केओटी जो है मेन बिलिंग प्रिंटर पे जो है वो केओटी प्रिंट हो जाती है अपनी। तो ये देखो, ये देखिए अपनी केओटी जो है वो प्रिंट हो चुकी है, चिकन हंडी दो, curd rice two, sweet lassi one. तो ये जो है हमारी केओटी प्रिंट हो चुकी है। अभी और भी हम उसमें ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं, जैसे प्लस पे मैं क्लिक करके आ, कुछ एक और स्नैक्स जैसे मसाला पापड़ है वो मैं इसमें डालना चाहूंगा, तो मैं तीन मसाला पापड़ उसमें एंटर कर देता हूँ। इसकी भी मैं केओटी प्रिंट कर लेता हूँ। तो केओटी जैसे ही प्रिंट करता हूँ तो केओटी ये प्रिंट हो जाती है। तो इसमें पूरी डिटेल्स जो है वो आ जाती है, जैसे टेबल टेबल नंबर कितना है, केओटी नंबर आ जाता है, और ये डिटेल भी उसमें आ जाती है कि क्या ऑर्डर है टोटल। उसके बाद में जो है हम इस बिल को जो है प्रिंट कर सकते हैं। आप प्रिंट जो है वो रिमोट एप्लीकेशन से भी प्लेस कर सकते हैं, और जो मेन हमारा सर्वर एप्लीकेशन है, ये अभी हमारा सर्वर एप्लीकेशन है, हम यहाँ से भी वो ऑर्डर प्रिंट कर सकते हैं। तो अभी मैं जाऊंगा वेटर वेटर रिमोट के पास और ये ऑर्डर प्रिंट कर दूंगा। तो जैसे ही मैं प्रिंट करूंगा तो ये हमारा जो प्रिंट है वो पूरा रेडी हो जाएगा और बिल ये कस्टमर को देने के लिए हमारा सेटल हो जाएगा, यानी प्रिंट हो जाएगा पूरा। तो इसमें पूरा बिल आ चुका है, जैसे पहली चिकन हंडी है, कर्ड राइस है, स्वीट लस्सी है, मसाला पापड़ है तीन, क्वांटिटी भी यहाँ पे आ चुका है टू टू वन थ्री, रेट आ चुका है और अमाउंट भी यहाँ पे रिसीव हो गई और टोटल है सेवन एटी। तो इस तरह से पूरा हमारा बिल जो है प्रिंट होके निकलेगा। तो अभी <clears throat> जो है हम जानना चाहेंगे कि ये तो पूरा आपको प्रोसेस किचन ऑर्डरिंग और टेबल ऑर्डरिंग और बिलिंग काउंटर का ये पूरा प्रोसेस आपको समझ में आ गया होगा। तो मैं अभी आपको एक रिमोट कैसे जनरेट करना है और रिमोट का आईपी कैसे गेट करना है, ये मैं आपको ये छोटे से जो है मोबाइल है, मोबाइल पे आपको मैं दिखाऊंगा। तो अभी मैं जो है ऐप का जो कैचे और डेटा है मैं पूरा क्लियर कर देता हूँ कि इससे आपको समझ में आ, समझ में आ सके कि रिमोट का कैसे सेटअप करना है। अभी ये इस तरह से ये रिमोट फ्रेश, फ्रेश इंस्टॉलेशन हो चुका है। अभी मैं इसको कुछ परमिशन ग्रांट करूंगा, लेकिन अभी जो है यहाँ पे आईपी नहीं है, सर्वर आईपी यहाँ पे नहीं आया हुआ है। और टैबलेट मोड जो है वो मोबाइल में अच्छा नहीं लगता है और कैटेगरी मेनू आप मोबाइल में चला सकते हो। तो टैबलेट मोड जो होता है वो जैसे मैंने अभी दिखाया था लैपटॉप में या फिर टैबलेट में, आप टैबलेट मोड चला सकते हो। <clears throat> तो अभी अगर मुझे आईपी गेट करना है तो आईपी गेट करने के लिए मुझे पहले बस मेरा जो वाईफाई है तो वाईफाई सर्वर के साथ कनेक्ट करना होगा और बाकी जो है वो आईपी खुद ब खुद वहां से ले लेगा। आईपी लेने के लिए हमें बस ये छोटे से जो सर्च बटन है इस पे क्लिक करना होता है तो हमारा आईपी हमें मिल जाएगा। तो देखिए सर्वर का आईपी हमें ढूंढने की भी जरूरत नहीं पड़ी है, आईपी सीधे सीधे यहाँ पे आ गया है। यहाँ पे अब हम पोर्ट नंबर डालेंगे, तो मैं पोर्ट नंबर डालूंगा 8080। यहाँ पे ये पोर्ट नंबर डालने के बाद मैं यहाँ पे देखो अभी टेबल्स तो पूरे बैक आप बैक साइड देख सकते हो, टेबल तो पूरे ब्लैंक है। जैसे ही मैं अप्लाई करूंगा तो टेबल यहाँ पे रिसीव हो जाएंगे पूरे। तो अप्लाई हो गए हैं। सिंक्रोनाइज करूंगा मैं पूरी जो डिटेल है सर्वर से वो पूरी डिटेल यहाँ पे सिंक्रोनाइज हो जाएगी। और अगर मैं अभी देखना चाहूँ तो पूरे टेबल जो है वो टेबल मुझे टेबल की जो डिटेल है जैसे मेन सर्वर पे है टेबल वो मुझे यहाँ पे भी मिल गए हैं। अभी मैं रिमोट से ही पूरा ऑर्डर प्लेस कर सकता हूँ। तो मैं अगर 14 नंबर टेबल पे अगर जाता हूँ तो 14 नंबर टेबल पे मैं ऑर्डर प्लेस कर सकता हूँ। जैसे चपाती हो गया 4, जैसे बटर नान हो गया 2, और बटर चिकन हो गए 1, और मैं इसमें डालना चाहूँगा जैसे कॉफ़ी हो गए 3 कॉफ़ी, ये हमारी टेबल ऑर्डर बन रही है अभी, एक बिरयानी 4। तो इस तरह से हमारी टेबल ऑर्डर है और वो वहां पे सेम ऑर्डर यहाँ पे विजिबल हो चुके हैं मेन काउंटर पे। और अब हम केओटी जो है <clears throat> वो केओटी हम प्रिंट करेंगे। तो जैसे ही मैं रिमोट से केओटी प्रिंट करूंगा तो वो मेन ऑर्डर यहाँ पे जाएगा सर्वर पे और फिर केओटी अपना प्रिंट होगा। तो जैसे ही मैं केओटी प्रिंट करूंगा तो हमारा केओटी, केओटी आ गया है। और जैसे ही मैं बिल को प्रिंट करूंगा तो मेन यानी बिल, <clears throat> bill printer पे हमें बिल मिल जाएगा। तो जैसे ही मैं ये प्रिंट करूंगा बिल तो हमारा ये बिल यहाँ पे मिल जाएगा।
ओके, इस तरह से हमारा बिल, बिल हम इसको प्रिंट कर सकते हैं और पूरा चला सकते हैं। उसके बाद में कैटेगरी वाइज मेनू, तो कैटेगरी वाइज मेनू हम जो है सर्वर पे जो भी हम कैटेगरी वाइज मेनू सेटअप करेंगे तो वो पूरा मेनू हमको क्लाइंट साइड पे यानी वेटर रिमोट पे दिखाई देगा। तो हम यहाँ पे जाके पूरा जो हमारा मेनू है यहाँ पे हम मेन कैटेगरी ऐड कर सकते हैं और प्लस बटन दबा के उसमें जितने चाहे उतने जो है हमारे सब कैटेगरी वो पूरा ऐड कर सकते हैं, आइटम्स कैटेगरी आइटम्स ऐड कर सकते हैं। उसके बाद में <clears throat> category मेनू को अगर हमको एनेबल करना है तो हम जाएंगे अभी ब्लू स्टैक में ही, मैं वो आपको शो कर देता हूँ कि कैसे वर्क करना है। तो कैटेगरी वाइज अगर हमको एनेबल करना है तो बस यहाँ पे जो एक सेटिंग है कैटेगरी मेनू वाली, बस उसको एनेबल कर देना है। जैसे आप उसको एनेबल कर दोगे और अप्लाई बटन पे क्लिक कर दोगे बस, तो फिर आपकी कैटेगरी वाइज मेनू आप यूज कर सकते हो उसके बाद में। तो ये रहा, जब भी हम आप प्लस बटन पे क्लिक करोगे तो आपको एक कैटेगरी वाइज मेनू मिलेगा। और अगर आप कैटेगरी वाइज मेनू को डिसेबल करके रखते हो तो फिर आपको बेसिक मेनू पूरी लिस्ट दिखेगी, आप वो सर्च लिस्ट का इस्तेमाल करके भी ऑर्डर प्लेस कर सकते हो। लेकिन आप अगर टैबलेट टैबलेट ऑर्डर यूज कर रहे हो, <clears throat> tablet order अगर आप यूज कर रहे हो तो फिर आप एक है कि आप कैटेगरी वाइज मेनू ही थोड़ा रिकमेंडेड है यहाँ पे। तो इस तरह से पूरा हमारा कैटेगरी मेनू आता है और कैटेगरी मेनू हमको बस मेन सर्वर पे ही डेवलप करना है, बाकी वो ऑटोमेटिकली रिफ्लेक्ट हो जाएगा अपने क्लाइंट क्लाइंट के साथ पूरा। जो भी हमारे रिमोट है, रिमोट पे पूरा कैटेगराइज मेनू ऑटोमेटिकली वहां पे आ जाएगा। तो यहाँ पे जो है वाईफाई सिग्नल भी पूरा शो कर देते हैं कि वाईफाई सिग्नल जैसे बेस्ट है, वीक है, अच्छे है या फिर गुड बेटर, वो पूरा आपको वाईफाई सिग्नल यहाँ पे बताएगा। और यहाँ पे स्टेटस भी दिखाएगा कि लोकल वाईफाई हमारा कनेक्टेड है या नहीं है सर्वर के साथ। उसके लिए कोई हमको अलग से सर्वर वगैरह इंस्टॉल करने की जरूरत नहीं है। बेसिक आप राउटर यूज कर सकते हैं, नहीं तो फिर मोबाइल का वाईफाई हॉटस्पॉट यूज करके इसको फिर चला सकते हो। पूरी टेबल सिस्टम आपको यहाँ पे दिखाई देगी और ये मोबाइल पे भी पूरा टेबल दिखाई देगा। आप जैसे ही बस डिले जो होता है वो थोड़ा बहुत तो डिले होता है उसमें, तो आप जैसे ही अगर टेबल नंबर सिक्स पे कुछ ऑर्डर प्लेस करते हैं, अभी देखो टेबल नंबर सिक्स है तो टेबल नंबर सिक्स यहाँ पे एम्प्टी है। जैसे ही कुछ ऑर्डर प्लेस करते हो तो वो पहले सर्वर पे जाता है, यहाँ से पूरा सर्वर पे जाने के बाद फिर यहाँ पे रिफ्लेक्ट होगा। तो अब ये सर्वर पे आ गया, सर्वर पे आने के बाद फिर यहाँ पे रिफ्लेक्ट होगा, तो वो सारे वेटर में आपको दिख जाएगा।
तो नेक्स्ट हमारा पॉइंट है सर्वर सेटिंग। तो सर्वर की हमको सेटिंग कैसे करनी है, तो बस मेन सर्वर पे जाना है मेनू में, और जो हमारा पाथ है सर्वर का उसको हमें सेटअप करना है। यहाँ पे पूरी आपको सर्वर की सेटिंग दिख जाएगी। ये रही यहाँ पे सर्वर एडमिन। तो जैसे ही मैं सर्वर एडमिन में जाता हूँ तो यहाँ से आप पूरे जो राइट्स है उसको आप कंट्रोल कर सकते हैं। ये है लोकल फोल्डर का पाथ जहाँ पे पूरा सर्वर का जो डेटा है वो पूरा स्टोर हो गया। अभी अलार्म स्लैश वी एस यहाँ पे मैंने सर्वर का पूरा जो डेटा है वो स्टोर किया हुआ है। <clears throat> इसमें हम बिलिंग प्रिंट का एक्सेस जो है रिमोट रिमोट को वो प्रोवाइड कर सकते हैं। अगर हम कहना चाहे कि जो वेटर है वो बिल प्रिंट ना करे तो हम उसका एक्सेस यहाँ पे निकाल सकते हैं। क्यूटी का एक्सेस भी हम उसको निकाल सकते हैं। प्रोडक्ट की जो इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट होती है, जैसे कोई भी प्रोडक्ट हम यहाँ से इंक्रीमेंट करते हैं और डिक्रीमेंट करते हैं, यहाँ पे प्लस माइनस करके हम प्रोडक्ट को इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट करते हैं जो भी है वो, <clears throat> तो हम उसकी राइट्स जो है वो यहाँ से हम सर्वर से कंट्रोल कर सकती है कि उसने प्रोडक्ट इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। एक बार प्रोडक्ट डालने के बाद जो वेटर है उसने प्रोडक्ट रिमूव करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, इसकी राइट्स भी हम वहां से दे सकते हैं। नहीं तो उसको फिर अगर ये राइट्स हम वहां से यहाँ से निकाल देते हैं तो उसको मेन काउंटर पे आके बताना पड़ेगा कि ये ये कंटेंट जो है या आइटम जो है वो टेबल से कैंसिल हो रहा है। तो इस तरह से। और जो बिल है, बिल जो है रिमोट से भी वो बिल जो है क्लियर हो सकता है, तो उसकी भी हम <clears throat> rights जो है वह हम प्रोवाइड कर सकते हैं। जैसे मैं ये आठ नंबर का टेबल है, जैसे फोर्टीन, फोर्टीन नंबर का टेबल, फोर्टीन नंबर का टेबल मैं यहाँ से अगर क्लिक क्लियर करना चाहूँ तो मैं कर सकता हूँ। जैसे यहाँ से मैंने ये टेबल क्लियर कर दिया, बस ये यहाँ से भी clear, clearing bill for table fourteen हो गया, यहाँ से फोर्टीन का टेबल क्लियर हो गया और यहाँ से भी हो गया। तो ये जो राइट्स है, ये राइट्स आप मेन सर्वर से ही पूरा आप कंट्रोल कर सकते हो कि ये <clears throat> waiter का जो रिमोट है उसने ये वहां से एक्सेस करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। अभी हमारा नेक्स्ट जो है आ, कुछ रिकमेंडेड ब्लूटूथ प्रिंटर है इस तरह के। तो आप ये जो प्रिंटर है ये प्रिंटर आप पूरा ऑर्डर कर सकते हो अमेज़न से। इसकी लिंक जो है मैं पूरी आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। कुछ टेबल प्रिंटर भी जो होते हैं वो जो पेपर कटिंग के साथ पूरा आते हैं, <clears throat> तो उसमें क्या होता है कि जो है पेपर है वो पूरा पेपर कट होके निकलता है। तो आप अगर आपके ट्रैफिक ज्यादा है आपके होटल में, रेस्टोरेंट में या फिर ढाबा में, तो आप फिर इसको फिर कटिंग पेपर वाले प्रिंटर, टेबल प्रिंटर लेके थोड़ा फास्ट वर्क भी कर सकते हो।
ये कुछ प्रिंटर्स है जो आप रिकमेंडेड प्रिंटर्स है, आप उसको परचेस कर सकते हो। अमेज़न, फ्लिपकार्ट, आप जहां पे भी मिले आप वहां से ये ले सकते हो। ज्यादातर 58 एम एम प्रिंटर है, ये 80 एम एम का प्रिंटर है, <clears throat> ये भी एक 80 एम एम का प्रिंटर है, 3 इंच वाला 80 एम एम का ये 2-3 प्रिंटर है। अच्छे से अमेज़न पे मिल रहे हैं, आप वहां से उसको परचेस कर सकते हो। ये टेबल प्रिंटर है, इसी तरह का सेम टेबल प्रिंटर है, एक ही मॉडल है ये, ये और ये वाला टोटल मॉडल एक ही है। आप इसको भी परचेस कर सकते हो, इसको भी परचेस कर सकते हो। बाकी आपको अगर कुछ डिटेल वगैरह चाहिए तो आप ये 7276699939 इस नंबर पे कॉल करके आप पूरी डिटेल जो है आप वो ले सकते हो। और अगर चाहो तो आप व्हाट्सएप पे भी सेम नंबर पे मैसेज पुटअप करके जानकारी ले सकते हो। बाकी आप जो मेरे पुराने वीडियो है वो पुराने वीडियो आप देख लीजिए, थोड़ी आपको डिटेल भी पता चल जाएगी कि बाकी जो सिस्टम है पूरा कैसे वर्क करता है, जैसे प्रोडक्ट एडिंग करना, प्रोडक्ट को ऐड करना, बिल को सर्च करना, सेल रिपोर्ट को देखना, स्टॉक को मेंटेन करना, एक्सपेंसेस जो है अपने वो थोड़ा सेटल करना उसमें कि क्या क्या हम परचेसिंग वगैरह करती है, स्टेटिस्टिक जो है वो भी आप देख सकते हैं। उसमें हम ट्रांजेक्शन टाइप भी देख सकते हैं कि फोन पे पेटीएम से कितना पैसा लिया है, ये सब हम उसमें मेंटेन कर सकते हैं। जैसे अगर टेबल नंबर 4 है तो टेबल नंबर 4 का हमने जो लिया है वो यूपीआई से लिया है, तो यूपीआई में ये सेटल हो गया। तो अगर ये टेबल नंबर 8 का जो बिल है वो हम कैश से ले रहे हैं तो ठीक है, ये कैश, कैश में चला जाएगा। और जो 6 नंबर का है वो हमारा फोन पे में से हम ले रहे हैं तो ये फोन पे में चला जाएगा। तो मेनू में जाके फिर हम उसकी पूरी डिटेल देख सकते हैं। मेनू में जाने के बाद, स्टेटिस्टिक में जाने के बाद ग्राफ हम सिलेक्ट कर सकते हैं, सेल रिपोर्ट वगैरह देख सकते हैं और ट्रांजेक्शन। तो ये हमारा पूरा ट्रांजेक्शन हम यहाँ पे पूरा देख सकते हैं कि फोन पे से कितना आया है, यूपीआई से कितना आया है, कैश कितना आया है, ये पूरा हमको यहाँ पे शो अप हो जाएगा।